सो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई और बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो आज आपके सामने ये जो क्वेश्चन दिख रहा है ये one of the most important question है एग्ज़ाम की दृष्टि से। अगर आप बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये क्वेश्चन हर बोर्ड एग्ज़ाम में हर बार आता है, किसी भी बोर्ड से हो, आप चाहे यूपी बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड से, झारखंड, किसी भी बोर्ड से हो, अगर आप टेंथ में हो तो आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। देखो ये जो क्वेश्चन है थोड़ा घुमाकर भी पूछा जा सकता है। कैसे? जैसे अंडर रूट में मुझे सिद्ध करना है कि अंडर √5 एक अपरिमेय संख्या है, हमको पता है ये अपरिमेय संख्या है, लेकिन हमको सिद्ध करना है। तो देखो ऐसे घुमा दिया जा सकता है बोर्ड में कि अंडर √5 की जगह पर अंडर रूट दो दे देगा, अंडर रूट तीन दे देगा, अंडर रूट सात दे देगा। तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। पहली बात तो जैसे मैं ये क्वेश्चन करूँगा वैसे ही वो भी क्वेश्चन होंगे, बस नंबर चेंज हो जाएंगे, मेथड वही रहेगा। ठीक है, अगर आप इससे सीख लेते हैं तो वो ऑटोमेटिक आपके दिमाग में आ जाएंगे, आपको करने आ जाएंगे। तो ठीक है, तो इसे मैं करता हूँ। तो पहले स्टेप में आपको अगर कभी भी अपरिमेय सिद्ध करना हो तो आपको मान लेना है, उसी उसके अपोजिट मान लेना है। मुझे अपरिमेय सिद्ध करना है तो मैं परिमेय मान लूँगा। तो यहाँ पर लिख दो कि मैं माना कि माना इसे मुझे अपरिमेय सिद्ध करना है, तो माना अंडर √5 एक परिमेय संख्या है। मैंने इसे क्या किया, अपरिमेय सिद्ध करना था तो मैंने परिमेय मान लिया। ठीक है, संख्या है। ठीक है, ये अपरिमेय संख्या था, मैंने इसे परिमेय मान लिया। अब अगर ये परिमेय संख्या है, अगर अंडर √5 एक अ, एक परिमेय संख्या है तो ये p बटा q के रूप की होगी, यानी p बटे q के बराबर होगी। जहां आपको पता है ये जो p और q हैं ये पूर्णांक हैं, जहां p और q और q पूर्णांक हैं। ठीक है, अब आप यहाँ पर थोड़ा सोल्व कर लो, इसके बटे में कुछ नहीं तो वन, वन की p से गुणा होगी तो p आएगा और इसकी इधर गुणा होगी तो अंडर √5 क्यू हो जाएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पर आपको इधर अंडर रूट दिख रहा है, तो इस अंडर रूट को हट, हटाने के लिए मैं दोनों तरफ वर्ग करूंगा। तो लिख दो कि दोनों इस समीकरण को मान लीजिए, कुछ आगे काम आएगा तो यूज़ करेंगे इसे। तो माना सॉरी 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 दोनों ओर वर्ग करने पर क्या करना है, दोनों ओर दोनों ओर वर्ग करने पर, वर्ग क्यों किया, क्योंकि अंडर रूट है, इसे हटाना पड़ेगा। अब देखो इसको इधर वर्ग करने का मतलब स्क्वायर लगाना, तो इसके ऊपर भी स्क्वायर लग जाएगा, दोनों तरफ करना है ना, तो दोनों तरफ कर दूंगा मैं। अब देखो p square under root five गुणा अंडर √5 फाइव आएगा, क्यू का स्क्वायर क्यू स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, ये मुझे मिला। अब अगर आप यहाँ पर ध्यान से थोड़ा देखें, थोड़ा ध्यान से देखें तो ये पाँच जो है गुणा में है, इधर आएगा बट्टे में आ जाएगा। अब इसका मतलब ये पी स्क्वायर को पाँच विभाजित करेगा, तो लिख दीजिए कि चूंकि पी स्क्वायर पाँच से विभाजित है, पी स्क्वायर जो है वो पाँच से विभाजित है। विभाजित का मतलब भाग हो जाएगा, विभाजित है, इसलिए पी भी पाँच से विभाजित होगा, पाँच से, पाँच से विभाजित होगा। ठीक है, जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही करना है एग्जाम में। ठीक है, अब इतना कर लिया, ठीक है, बिल्कुल इतना कर लिया मैंने, यहाँ तक ये सब कुछ कर डाला। अब आगे क्या करना है, इतने से ही नहीं सिद्ध हुआ है, ये बड़े नंबर्स में आता है, तीन से पाँच नंबर में आएगा, तो इतने में थोड़ी ना नंबर आपको मिल जाएंगे, थोड़ा और आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, आगे थोड़ा मैं मान लेता हूँ, मैं मान लेता हूँ कि p बराबर फाइव के, मैंने p बराबर यहाँ से p बराबर फाइव के मैंने मान लिया, जहाँ, जहाँ के कोई, जहाँ के कोई पूर्णांक है, के कोई पूर्णांक है, पूर्णांक है। ठीक है, आगे देखिए, अगर आप समीकरण फर्स्ट से देखें p बराबर अंडर रूट फाइव क्यू है, तो इसमें p बराबर अंडर रूट फाइव क्यू रख सकते हैं। तो लिख दो समीकरण फर्स्ट से, समीकरण फर्स्ट से, समीकरण फर्स्ट से इसमें मान रखिए, इसमें मान रखिए, ये फाइव क्यू यहाँ पर रखोगे, ये p बराबर इतना दिया गया है, ये p बराबर यहाँ पर अंडर रूट फाइव क्यू है, तो इसको उठा करके इसकी जगह पर रख दो समीकरण फर्स्ट से, p की जगह पर मैं अंडर रूट फाइव क्यू रख सकता हूँ और बराबर है बराबर फाइव क्यू, फाइव के। ठीक है, अब यहाँ पर मैं दूसरा पेज ले लेता हूँ। देखो इस चीज़ को समझाने के लिए मैं दूसरा पेज ले लेता हूँ। देखो देखो यहाँ पर ये अंडर रूट फिर से आ गया इधर, तो फिर से मुझे वर्ग करना पड़ेगा इसको हटाने के लिए। इसको हटाने के लिए मैं फिर से वर्ग करता हूँ, तो लिख दो फिर से कि दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करने पर, दोनों ओर वर्ग करो। अब देखो इधर भी वर्ग करना है, अंडर रूट फाइव क्यू है, वर्ग करने का स्क्वायर लगाना है, और इधर भी वर्ग करना है, स्क्वायर लगाना है। अब थोड़ा इसको सोल्व कर लो। देखो फाइव अंडर रूट फाइव गुणा अंडर रूट फाइव फाइव आएगा, क्यू का क्यू से करोगे क्यू स्क्वायर हो जाएगा। इधर फाइव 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 जो ट्वेंटी फाइव और के का के से करोगे के स्क्वायर हो जाएगा। आप देखोगे तो ये कट भी सकता है पचम पच्चीस होकर के, तो इधर देखो क्यू स्क्वायर बराबर फाइव के स्क्वायर, जैसा मैंने ऊपर किया था वैसा ही यहाँ पर भी आ गया है। यहाँ पर जो पाँच है गुणा में है, अब पाँच इधर आएगा तो इसके बट्टे में आ जाएगा, यानी कि क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित है। तो लिख दो चूंकि क्यू स्क्वायर पाँच से विभाजित विभाजित है, इसलिए Q भी Q भी पाँच से विभाजित होगा। अब आप यहाँ पर एक चीज़ देखिए, थोड़ा आपको, थोड़ा सा आपको हिंदी में लिखना होगा। आपने देखा, क्या देखा आपने? देखा यहाँ पर कि P और Q, देखो P, इधर देखिए, P और Q दोनों में पाँच पाँच कॉमन है, यानी दोनों में पाँच पाँच उभयनिष्ठ है। तो इसी चीज़ को आपको पकड़ना है और लिख देना है क्या कि चूंकि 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 P और Q, चूंकि P और Q का, हाँ P और Q का, यहाँ पर देखिए P और Q का उभयनिष्ठ, की उभयनिष्ठ संख्या जो है, P, या ऐसे लिख दो P और Q दोनों पाँच से विभाजित हैं, पाँच से विभाजित हैं, विभाजित हैं। जो P और Q दोनों पाँच से विभाजित हैं, अगर ये दोनों पाँच से विभाजित हैं तो इनका HCF कितना होगा? इसलिए इनका जो, जो तुम्हारे पास संख्याएं हैं P और Q दोनों संख्याएं हैं वो पाँच से विभाजित हैं, तो इनका HCF कितना होगा? HCF होगा फाइव। लेकिन अपरिमेय संख्या होने के लिए इनका HCF एक होना था, ये एक के बराबर तो HCF आया ही नहीं है। अतः हम कह सकते हैं क्या, लिख दो अतः, अतः अंडर √5 एक अपरिमेय संख्या है, संख्या है। ये हमारी गलती से मुझे जो है विरोधाभास से प्राप्त हुआ था कि P और Q जो है दोनों पाँच से विभाजित हैं। वहाँ पर देखा आपने कि भैया P जो था पाँच से विभाजित हो रहा था और यहाँ पर जो है Q पाँच से विभाजित हो रहा था। देखो Q जो है पाँच से विभाजित, यानी दोनों में P और Q दोनों पाँच से विभाजित हो रहा था। कहने का मतलब इनका दोनों का P और Q का HCF पाँच है, लेकिन एक होना था, एक होना चाहिए था, क्योंकि अपरिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए कोई संख्या अगर अपरिमेय है तो उनका HCF एक होता है भाई, जबकि यहाँ पर पाँच आ रहा है। अतः हम कह सकते हैं कि अंडर √5 एक अपरिमेय संख्या है, ये परिमेय संख्या नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने सिद्ध कर दिया कि ये अंडर √5 एक अपरिमेय संख्या है। अगर video पसंद आया तो video का लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.